अस्सलाम दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको कुछ ज़रूरी और इम्पोर्टेंट अपडेट बताएंगे जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद ज़रूरी। पहली अपडेट उनके लिए जो लोग सऊदी अरब में अभी रहते हैं, क्योंकि काफ़ी लोग चाय कहवा इस तरह की चीज़ें पीते रहते हैं। हम आपको बता दें कि अगर आप चाय कॉफ़ी पीते हो तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए, क्योंकि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट गवर्नमेंट की तरफ से। इसके साथ अगर आप किसी भी देश में हो तो भी इस वीडियो को ज़रूर देखिए। अगर आप सऊदी अरब में कोई भी गाड़ी चलाते हो किसी भी तरीके की, तो आपको एक बात का खास ध्यान रखना है कि सऊदी में कुछ नए नियम लगाए गए हैं जिसके तहत आप कुछ जगहों पर अभी पार्किंग नहीं कर सकते हो। हम आपको पूरी जानकारी देंगे और रिलेटेड जानकारी भी इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर वीडियो पूरा देखें ताकि पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि सऊदी में अभी जो कॉफी बैन किया गया है, किन जगहों में बैन किया गया है, इसके साथ चाय कॉफी के क्या नुकसान है उसके बारे में भी आगे अपडेट करेंगे। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप सऊदी अरब में कोई भी ड्राइविंग करते हो तो आप पर प्रतिबंध है पार्किंग करना। मतलब यह है कि नंबर एक, जेब्रा या पैदल यात्री क्रॉसिंग के साथ आप किसी भी तरह की क्रॉसिंग या कोई भी वहां पर पार्किंग नहीं कर सकते हो। नंबर दो, यातायात विपरीत दिशा में चल रहा है तो वहां पर भी आपको पार्किंग नहीं करना है। नंबर तीन, ट्रैफिक सिग्नल के पंद्रह मीटर के भीतर। नंबर चार, स्कूली छात्र के क्रॉसिंग के कुछ मीटर की दूरी पर। नंबर पाँच, सड़क के बीच में या उसके उस पार खड़े होने से बचे। नंबर छः, पैदल यात्री फुटपाथ या फुटपाथ। नंबर सात, पुलों पर। नंबर आठ, विशेष पार्किंग स्थान में खड़े वाहन। नंबर नौ, मोड़ के पंद्रह मीटर के भीतर आपको पार्किंग नहीं करना है। दोस्तों, सऊदी की अगली अपडेट कॉफी बैन को लेकर है। अगर आप सऊदी अरब में रहते हो, किसी भी रेस्टोरेंट में जाते हो या coffee shop, ice cream parlour, fresh juice की दुकान और कैफेटेरिया, मिठाई की दुकान है, bakery, supermarket, entertainment centre, business centre, fresh juice shop, coffee shop, restaurant chain, यानी यहाँ पर अभी प्रतिबंध लगाया गया है। इसके अलावा ये भी प्रतिबंध है खाद्य प्रतिष्ठान के कॉलेज, विश्वविद्यालय, सरकारी संस्थान, अस्पताल, हवाई अड्डा, सार्वजनिक परिवहन स्टेशन, सिनेमा घर, स्पोर्ट क्लब, ऑनलाइन केंद्र, प्लेटफॉर्म और इलेक्ट्रॉनिक मेनू ऐप पर भी, मतलब किसी भी तरीके की आप ऑनलाइन भी खरीदारी ना करें, इस पर भी बैन लगाया गया है। दोस्तों, सऊदी अरब के अंदर जो कॉफी परोसी जाती है उसमें कुछ जगहों में छोड़ दिया गया है, जैसे कि स्टॉल में अगर किसी भी परोसा जाता है तो वहां पर कुछ जगहों पर छोड़ दिया गया है। इसके साथ जितने भी घरेलू पेय हैं उन पर भी ये नियम लागू नहीं होता है। हम आपको बता दें कि खास बात यह है कि अगर किसी भी जगह अब परोसा जाता है तो वहां पर कैफीन की मात्रा पूरी तरह से लिखा होना चाहिए और बताया जाना चाहिए जितने भी कस्टमर हैं। इसके साथ अगर आप चाय, गहवा या कॉफ़ी पीते हो तो आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। इससे भारी से भारी बीमारी पड़ती है, क्योंकि आप में इतनी क्षमता नहीं है कि आप जो है चाय कॉफ़ी को हजम कर सकें।